हेलो स्टूडेंट्स, क्या हालचाल सबके। आज हम लोग बात करेंगे ऑपरेटर्स की कि ऑपरेटर क्या होते हैं और C लैंग्वेज में प्रोग्रामिंग करते समय हम जिन ऑपरेटर्स का उपयोग करते हैं उनको लेकर के आज का डिस्कशन होगा। तो आज का वीडियो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो वीडियो पूरा देखिएगा। मे बी ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाए क्योंकि जब भी हम ऑपरेटर को एक्सप्लेनेशन करेंगे तो उसमें जाहिर सी बात है कि थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है। तो इस वजह से आप लोग वीडियो को काफ़ी पेशेंस के साथ देखिएगा और जब तक पूरा वीडियो एक्सप्लेन ना हो जाए तब तक आप वीडियो को पूरा देखिएगा, तो ताकि हम जो भी कंटेंट इस वीडियो में एक्सप्लेन करें वो आपके पूरी तरह अच्छी पूरी तरीके से क्या एकदम अच्छी तरीके से समझ में आ जाए, सो दैट कि आप जब भी प्रोग्रामिंग करें तो ऑपरेटर्स को कैसे यूज करना है ये आप सीख जाएँ। और वन मोर थिंग मैं कहना चाहूँगा कि ऑपरेटर्स को आप जो है पेन और पेपर पर पढ़ने से कहीं अधिक अच्छा है कि जब आप प्रोग्राम में खुद इसको इम्प्लीमेंट करेंगे बेटा, जब आप खुद प्रोग्राम करते वक्त ऑपरेटर्स को यूज करेंगे तो एक्चुअली ऑपरेटर कैसे काम करता है ये चीज आपको तब समझ में आएगी। तो केवल बुक्स से या कॉपी या पेन पर केवल ऑपरेटर्स पढ़ने के बजाय जब हम लोग इसको प्रोग्राम में इम्प्लीमेंट करके सीखेंगे तो हमको ज़्यादा बेहतर तरीके से ये चीज़ समझ में आएगी कि कौन सा ऑपरेटर कैसे काम करता है। तो आज तो हम लोग ऐसे ही केवल ऑपरेटर्स वगैरह क्या हैं या किस तरीके से कार्य करते हैं इनको देख लेंगे केवल और केवल बुक्स या पेन पेपर पर, लेकिन जब हम इसको प्रोग्राम के जरिए एक्सप्लेन करेंगे तो आपको और बेहतर तरीके से समझ में आएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं आपकी प्रोग्रामिंग से रिलेटेड या कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड जो भी वीडियो यूट्यूब पर या अपने चैनल पर अपलोड होता है तो उस वीडियो को आप लोग पूरा ध्यान से देखा करिएगा। वीडियो को देखने के बाद वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों को प्लीज़ शेयर कर दिया करिएगा ताकि वो लोग वीडियो देख पाएँ। और अगर इनकेस अगर उन लोगों ने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उनसे प्लीज़ कहिएगा वो सब्सक्राइब करें, या जो लोग अभी वीडियो देख रहे हैं लेकिन उन्होंने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो वो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के बटन को ज़रूर हिट करके रखें ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड हो तो आप लोगों को तुरंत नोटिफिकेशन जाए और आप लोग वीडियो को जैसे भी आपको टाइम मिले वैसे ही आप देख लें। तो चलते हैं ऑपरेटर्स को एक्सप्लेन करने की तरफ। ऑपरेटर्स क्या है? An operator is a symbol that tells the compiler to perform specific mathematical or logical operations or function.
इसका मतलब है कि ऑपरेटर ऐसे चिन्ह होते हैं जो कंपाइलर को कोई मैथमेटिकल अर्थात कोई गणितीय या कोई लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए कहते हैं। मतलब जो भी आंकड़े होंगे, जैसे मान लीजिए एक प्लस एक ऑपरेटर है तो प्लस ऑपरेटर दो संख्याओं के बीच में कार्य करता है। जैसे मान लीजिए टू और थ्री को ऐड करना है तो वहाँ पर ऐड करने के लिए आप जो है एडिशन ऑपरेटर का प्रयोग करेंगे। या दो संख्याओं के बीच में सब्सट्रैक्शन करना है तो आप लोग वहाँ पर सब्सट्रैक्शन ऑपरेटर का प्रयोग करेंगे, आप लोग उससे घटाव करवा पाएँगे। तो चलते हैं, पहला से जो है ऑपरेटर, इसका मतलब क्या है, एक चिन्ह है जो आंकड़ों पर कंपाइलर को ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए कहता है। जैसे आंकड़े क्या होते हैं, जैसे मान लीजिए टू और थ्री है। अब टू और थ्री के बीच में अगर एडिशन करवाना है तो जो प्लस नाम का ऑपरेटर है, ये कंपाइलर से कहेगा कि टू और थ्री, ये जो आंकड़े हैं, जो डेटा है टू और थ्री, इनको ऐड करिए। तो प्लस एक चिन्ह है जो टू और थ्री को जोड़ने के लिए कहता है कंपाइलर से, तब जाकर के कंपाइलर टू और थ्री को ऐड करता है। तो इसका मतलब ऑपरेटर एक प्रकार का सिंबल या चिन्ह होता है जो कंपाइलर से मैथमेटिकल या फिर लॉजिकल ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए कहता है। अब कोई भी मैथमेटिकल या लॉजिकल जो भी ऑपरेशंस होते हैं वो किसी न किसी डेटा के ऊपर ही परफॉर्म किए जाएँगे। अब पहला ऑपरेटर है, जैसे कि हम बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑपरेटर है, और वो ऑपरेटर है पहला असाइनमेंट ऑपरेटर। और असाइनमेंट ऑपरेटर को हम लोग जो है इक्वल टू के चिन्ह से डिनोट करते हैं। तो ये जो चिन्ह है इक्वल टू, ये असाइनमेंट ऑपरेटर के लिए यूज किया जाता है। असाइनमेंट ऑपरेटर करता क्या है, जो राइट हैंड साइड का एक्सप्रेशन या वैल्यू होगा उसको लेफ्ट हैंड साइड के वेरिएबल में स्टोर करता है। जैसे मान लीजिए अगर कहीं पर लिखा हुआ है x is equal to two, इसका मतलब x एक वेरिएबल है और जो टू वैल्यू है उसका x नाम के वेरिएबल में असाइनमेंट हो जा रहा है। इसका मतलब x नाम के वेरिएबल में जो दो वैल्यू है वो असाइन हो जाएगी, तो x का मान क्या हो जाएगा, दो। उसी तरीके से अगर कहीं पर लिखा हुआ है जैसे कि x is equal to two plus three, अब टू प्लस थ्री एक एक्सप्रेशन है, तो इस लाइन से होगा क्या, टू और थ्री आपस में जुड़ेंगे और जहाँ भी x होगा वहाँ पर वैल्यू क्या हो जाएगी, पाँच। इसका मतलब जो ये असाइनमेंट ऑपरेटर होता है, ये जो ऑपरेटर है वो राइट साइड के एक्सप्रेशन या राइट साइड के वेरिएबल के मान को लेफ़्ट साइड के वेरिएबल में असाइन कर देता है। अगर कहीं लिखा हुआ है, मान लीजिए y is equal to है, y की वैल्यू क्या है टू, और लिखा कहीं लिखा लिख दिया जाए कि x is equal to y, इसका मतलब y का मान, और y का मान क्या है दो, y की वैल्यू जो है x में असाइन हो जाएगी, x नाम के वेरिएबल में y का मान चला जाएगा। आगे हैं कुछ मैथमेटिकल ऑपरेटर। अब मैथमेटिकल ऑपरेटर में जैसे बहुत से ऑपरेटर हैं जिनको आप पहले से ही जानते हैं, जैसे आपका जोड़ है, एडिशन एडिशन ऑपरेटर है, सब्सट्रैक्शन ऑपरेटर है, मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर है, या डिवीजन है, मॉडुलस है। तो मॉडुलस ऑपरेटर आप लोगों के लिए नया होगा, जो भी बच्चे प्रोग्रामिंग सीखने जा रहे हैं उनके लिए मॉडुलस ऑपरेटर इंपॉर्टेंट है और नया भी है, तो इस वजह से मॉडुलस ऑपरेटर को मैं प्रॉपरली एक्सप्लेन कर रहा हूं। आप लोग समझ जाइएगा कि मॉडुलस ऑपरेटर क्या है, क्योंकि आगे जब भी हम लोग सी की प्रोग्रामिंग करेंगे तो उसमें मॉडुलस ऑपरेटर का प्रयोग करेंगे ही करेंगे। तो मैथमेटिकल ऑपरेटर हैं, उनमें से जैसे कि एडिशन है, सब्सट्रैक्शन है। अब मल्टीप्लिकेशन को सी में इस तरीके से लिखते हैं, स्टार के सिंबल से डिनोट करते हैं, जिसको एस्ट्रिक्स भी बोलते हैं। आगे है डिवीजन और एक है मॉडुलस, इसको क्या बोलते हैं, मॉडुलस या शेषफल ऑपरेटर, मॉडुलस ऑपरेटर या इसको बोला जाता है शेषफल ऑपरेटर। और ये आपका डिवीजन है और ये है मल्टीप्लिकेशन। तो प्लस ऑपरेटर है, माइनस ऑपरेटर है आपका सब्सट्रैक्शन ऑपरेटर, मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर है, डिवीजन ऑपरेटर है, मॉडुलस ऑपरेटर है। अब मॉडुलस ऑपरेटर क्या करता है, मॉडुलस ऑपरेटर मान लीजिए जैसे दो संख्याओं के बीच में कार्य करता है। इनकेस अगर कहीं पर लिखा हुआ है फाइव डिवाइडेड बाई टू, तो ये क्या हमको वैल्यू क्या मिलेगी फाइव डिवाइडेड बाई टू की, टू मिलेगी। क्यों? क्योंकि टू से जब हम फाइव में डिवाइड करते हैं तो टू टाइम्स डिवीजन जाएगा। लेकिन अगर कहीं पर लिखा हुआ है फाइव मॉडुलस टू, तो इसका रिजल्ट आपको मिलेगा वन। क्यों? क्योंकि जब भी आप पांच में दो से भाग देंगे तो शेषफल क्या आएगा, एक आएगा। तो जो आपका ये मॉडुलस ऑपरेटर है ये हमेशा शेषफल रिटर्न करता है, और जो डिवीजन ऑपरेटर है ये हमेशा भागफल या कोसेंट आपका जो है रिटर्न करता है। तो भागफल ऑपरेटर जो है या भाग, ये जो डिवीज़न ऑपरेटर है, ये हमेशा आपको कोसेंट जो है रिटर्न करेगा और ये जो मॉडुलस ऑपरेटर है, ये हमेशा आपको रिमाइंडर जो है रिटर्न करेगा। तो कहीं भी अगर दो संख्याओं के बीच में मॉडुलस ऑपरेटर लगता है तो ये क्या रिटर्न करता है? बड़ी संख्या इधर लेफ़्ट हैंड साइड में जो भी नंबर होगा, उसको आप राइट हैंड साइड के नंबर से जब डिवीज़न ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे तो जो शेषफल आएगा वो रिटर्न होगा। इस शेषफल ऑपरेटर से कोसेंट नहीं मिलता, भागफल नहीं मिलता। भागफल मिलता है डिवीज़न ऑपरेटर से और शेषफल मिलता है मॉडुलस ऑपरेटर से। तो मॉडुलस ऑपरेटर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जब हम लोग ऑड इवन का प्रोग्राम पढ़ेंगे तो भी हम मॉडुलस ऑपरेटर का ही यूज़ करेंगे। तो इसको अच्छे से पढ़िएगा कि मॉडुलस ऑपरेटर शेषफल देता है और डिवीज़न ऑपरेटर भागफल या कोसेंट देता है। अब हम लोग बात करेंगे रिलेशनल ऑपरेटर की, जिसको हम लोग हिंदी में संबंधवाचक ऑपरेटर बोलते हैं। तो जो रिलेशनल ऑपरेटर होते हैं, उनका प्रयोग जो है दो एक्सप्रेशन के मानों में तुलना करने के लिए किया जाता है, या जब भी दो एक्सप्रेशन के बीच में तुलना करनी होगी, कंपेयर करना होगा, तो हम लोग रिलेशनल ऑपरेटर का प्रयोग करते हैं। तो रिलेशनल ऑपरेटर जो है वो कई हैं, जैसे कि इक्वल ऑपरेटर है, जिसको हम लोग डबल इक्वल टू से डिनोट करते हैं, इसको इक्वल ऑपरेटर कहा जाता है, इक्वल ऑपरेटर। ये सब हम लोग इस समय रिलेशनल ऑपरेटर पढ़ रहे हैं। तो रिलेशनल ऑपरेटर आपके कई प्रकार के होते हैं और रिलेशनल ऑपरेटर का जो यूज़ है वो कहाँ पर है? वो है दो एक्सप्रेशन के बीच में तुलना करने के लिए ऑपरेटर, रिलेशनल ऑपरेटर। तो रिलेशनल ऑपरेटर का प्रयोग करते हैं हम लोग दो एक्सप्रेशन के मध्य में जब हमको तुलना करनी होती है, जब दो एक्सप्रेशन के मानों को कंपेयर करना होता है, तब तब हम लोग रिलेशनल ऑपरेटर का प्रयोग करते हैं। अब पहला ऑपरेटर है रिलेशनल ऑपरेटर में इक्वल ऑपरेटर, उसके अलावा ग्रेटर देन भी हो सकता है, ग्रेटर देन, ग्रेटर देन के अलावा है लेस देन, लेस देन, उसके अलावा होता है greater than equal to, greater than, greater than equal to, equal to, इसके अलावा जैसे और हो सकता है लेस देन इक्वल टू, या हो सकता है आपका नॉट इक्वल टू, Not equal to ये है नॉट इक्वल. अब आप मैथमेटिक्स में जब हम लोग पढ़ते हैं तो अर्थमेटिक जब भी हम लोग पढ़ते हैं तो उसमें नॉट इक्वल टू इस तरीके से डिनोट किया जाता है, लेकिन सी में नॉट इक्वल टू इस तरीके से डिनोट किया जाता है। ये सिंबल और उसके बाद इक्वल टू, इसको बोला जाता है सी लैंग्वेज में नॉट इक्वल, और मैथ में नॉट इक्वल को आप इस तरीके से डिनोट करते हैं। और एक और चीज ध्यान देने के योग्य है, जैसे कि जब हम लोग डबल इक्वल टू लगाते हैं तो वो इक्वल ऑपरेटर होता है। ये आपका क्या है, इक्वल ऑपरेटर। और लेकिन जब जब आप लोग सिंगल इक्वल का यूज करेंगे तो ये क्या है, असाइनमेंट ऑपरेटर। दोनों में बहुत ही अंतर है, इसलिए बहुत ध्यान से पढ़िएगा। इक्वल ऑपरेटर ये बताता है, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, कहीं पर आपको लिखा मिल जाए जैसे ए इज इक्वल टू मिल जाए टेन और आपको मिला मिल जाए B is equal to five और मिल जाए मान लीजिए C is equal to ten. तो अगर हम लोग ये चेक करें कि क्या A equal to equal to B है, तो ये आपको रिजल्ट में मिलेगा फॉल्स, या मतलब हम फॉल्स को जीरो से भी रिप्रेजेंट करते हैं। क्यों? क्योंकि ए तो टेन है और बी क्या है, फाइव, तो A equal to equal B नहीं है, ए बराबर बी के नहीं है। तो जो इक्वल ऑपरेटर होता है, जो इक्वल ऑपरेटर होता है ये ये चेक करता है कि लेफ्ट हैंड साइड का वैल्यू राइट हैंड साइड के वैल्यू के बराबर है कि नहीं है। तो जब जब आपको ये चेक करना हो बराबर है कि नहीं, तो आप लोग इक्वल ऑपरेटर का प्रयोग करेंगे। अब अगर कहीं पर ये लिखा हुआ मिल जाए जैसे A equal to equal to C, तो यहाँ ए भी टेन है और सी भी टेन है, तो ये आपको ट्रू मिलेगा। तो ट्रू को हम लोग वन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस तरीके से रिलेशनल ऑपरेटर को आप समझ सकते हैं। अब जैसे यहाँ कहीं लिखा हो A not equal to C, तो ये क्या है, फॉल्स है, क्योंकि ए तो इक्वल टू सी है, यहाँ नॉट इक्वल टू लगा है, A not equal to C, तो ये पूरी बात क्या है, असत्य है। क्यों? क्योंकि ए तो इक्वल टू सी है, ए जो है ये ट्रू है, A not equal to true नहीं हो सकता, इसलिए ये क्या होगा, फॉल्स। तो इस तरीके से रिलेशनल ऑपरेटर जो भी होते हैं उनका यूज क्या है, दो एक्सप्रेशन के मानों में तुलना करने के लिए, या जब जब दो एक्सप्रेशन के बीच में कंपैरिजन होगा या कंपेयर होगा तब तब हम लोग इनमें से किसी न किसी रिलेशनल ऑपरेटर का प्रयोग करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट रिलेशनल ऑपरेटर जैसे कि इक्वल ऑपरेटर और नॉट इक्वल ऑपरेटर, इनका यूज हम लोग प्रोग्रामिंग के टाइम फ्रिक्वेंटली करेंगे, तो इसको आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिए। इक्वल ऑपरेटर जो है सी में वो डबल इक्वल सिंबल से डिनोट किया जाता है, और सिंगल इक्वल सिंबल जो है वो असाइनमेंट ऑपरेटर के लिए यूज होता है। तो ये इंपॉर्टेंट ऑपरेटर है। नॉट इक्वल टू का सिंबल कैसा होता है इस बात को ध्यान से देख लीजिए, इसका भी यूज हम लोग अपने प्रोग्राम में फ्रिक्वेंटली करेंगे।
अब हम कुछ लॉजिकल ऑपरेटर्स की बात करेंगे। अब लॉजिकल ऑपरेटर जो होते हैं, लॉजिकल ऑपरेटर का यूज़ कहाँ है? अभी इसके जस्ट पहले हम लोग रिलेशनल ऑपरेटर पढ़ के आ रहे हैं। तो जब कहीं पर रिलेशनल ऑपरेटर दो जगह पर लगा हुआ हो, मतलब दो एक्सप्रेशन के बीच में, तो जहाँ जहाँ रिलेशनल ऑपरेटर्स को जोड़ने की बात आती है वहाँ पर हम लोग जो है लॉजिकल ऑपरेटर का यूज़ करते हैं। लॉजिकल ऑपरेटर मेनली तीन टाइप के हैं, जैसे कि एक होता है आपका एंड ऑपरेटर, एंड ऑपरेटर जिसको हम लोग दो बार एड्रेस सिंबल से लिखते हैं, एंड सिंबल से, और उसके बाद होता है और ऑपरेटर। और ऑपरेटर को हम लोग दो वर्टिकल लाइन से डिनोट करते हैं इस तरीके से, और एक होता है नॉट ऑपरेटर. अब नॉट लॉजिकल ऑपरेटर को आप इस तरीके से डिनोट करते हैं। तो इन सिंबल्स का प्रयोग किया जाता है, जैसे आप लोग इस चीज को ध्यान से देखिए, एंड ऑपरेटर को आप इन दो एंड सिंबल से डिनोट करते हैं और ऑपरेटर को दो वर्टिकल लाइन से डिनोट करते हैं, नॉट ऑपरेटर को इस सिंबल से डिनोट करते हैं। तो हर एक लॉजिकल ऑपरेटर्स को डिनोट करने के क्या सिंबल हैं, इसको आप अच्छी तरीके से देख लीजिए। अब बात करें हम लोग लॉजिकल एंड ऑपरेटर की, किसकी? लॉजिकल एंड की। तो मैंने बताया कि लॉजिकल एंड जो है वो हमेशा दो एक्सप्रेशन के मध्य काम करेगा और वो दोनों एक्सप्रेशन जो हैं किसी न किसी रिलेशनल ऑपरेटर से जुड़े हुए होंगे। जैसे अगर कहीं पर यह लिखा हुआ हो कि यक्स की वैल्यू कुछ भी हो, अब जैसे मान लीजिए यक्स ग्रेटर देन टेन कहीं लिखा हुआ है, ठीक, and x less than twelve ऐसा कुछ लिखा हुआ है। तो अगर हम लोग यक्स का मान जो है x is equal to eleven ले लें, क्या ले लें? इलेवन। अब यक्स का मान क्या है? इलेवन, तो यक्स इलेवन रखते हैं, इलेवन बड़ा है दस से, ये बात सही है, और इलेवन बारह से छोटा है, ये भी बात सही है। तो जो लॉजिकल एंड ऑपरेटर होता है, कौन सा ऑपरेटर? लॉजिकल एंड, ये ट्रू रिटर्न करता है जब दोनों एक्सप्रेशन के मान ट्रू हों। जिन दो एक्सप्रेशन के मध्य में एंड ऑपरेटर लगा हुआ हो, अगर उन दोनों एक्सप्रेशन का मान ट्रू हो, जैसे ये क्या है इस समय, यक्स ग्रेटर देन टेन, तो यक्स इलेवन है, इलेवन ग्रेटर देन टेन है, तो ये क्या है? ट्रू, ठीक, ट्रू। एंड ये क्या है? यक्स लेस देन टेन, तो यक्स की वैल्यू इलेवन, तो इलेवन लेस देन ट्वेल्व है, ये सही बात है, तो ये भी क्या है? ट्रू। अब जब दोनों ट्रू होंगे, ये एक्सप्रेशन और ये एक्सप्रेशन, जिन दो एक्सप्रेशन के बीच में एंड ऑपरेटर लगा है, अगर वो दोनों एक्सप्रेशन ट्रू होते हैं तो ये टोटल वैल्यू ट्रू होती है, ठीक। और इन दोनों में से कोई भी एक ट्रू ना रहे, जैसे कि यक्स ग्रेटर देन टेन है, लेकिन क्या यक्स जो है लेस देन है इलेवन के, अब देखते हैं यक्स की क्या वैल्यू है? इलेवन। तो इलेवन तो बड़ा है दस से, ये बात सही है, लेकिन क्या इलेवन छोटा है इलेवन से? ये बात सही नहीं है। तो ये ट्रू है एंड ये क्या है? फॉल्स है। फॉल्स, क्योंकि एक्स इलेवन है तो इलेवन तो छोटा नहीं होता इलेवन से, तो ये टोटल क्या मिलेगा? फॉल्स मिलेगा। क्यों? क्योंकि एंड ऑपरेटर, जो एंड लॉजिकल ऑपरेटर हो, वो तभी ट्रू रिटर्न करता है जब दोनों एक्सप्रेशन के मान क्या हो? ट्रू हो। अब अगर हम लोग बात करें लॉजिकल और ऑपरेटर की बात करें तो लॉजिकल और की, तो और ऑपरेटर को हम इस सिंबल से डिनोट करते हैं। अब और ऑपरेटर क्या होता है, जैसे मान लीजिए यही लेते हैं एग्जांपल, यक्स क्या है इलेवन, तो अगर हम बात करें यक्स ग्रेटर देन टेन की और यक्स लेस देन ट्वेल्व की, तो जो और ऑपरेटर होता है ये दोनों एक्सप्रेशन में से किसी भी एक एक्सप्रेशन या दोनों एक्सप्रेशन के ट्रू होने पर क्या रिटर्न करता है? ट्रू। तो यक्स बड़ा है दस से, दस से, सही बात है, ग्यारह जो है वो दस से बड़ा है। क्या यक्स छोटा है बारह से? हाँ, इलेवन छोटा है बारह से। तो ये दोनों एक्सप्रेशन ट्रू हैं, तो ये टोटल वैल्यू क्या होगी? ट्रू। ठीक, अभी दूसरा लेते हैं, अगर यक्स क्या बड़ा है दस से और क्या यक्स छोटा है इलेवन से। अब देखिए यक्स बड़ा है दस से तो यक्स का मान है इलेवन, इलेवन बड़ा है दस से, ये बात तो ट्रू है, लेकिन क्या यक्स लेस देन इलेवन, क्या इलेवन इलेवन से छोटा होता? नहीं। तो ये बात क्या है? असत्य है, लेकिन ये बात क्या है? ट्रू है। लेकिन जो लॉजिकल और ऑपरेटर होता है वो किन्हीं भी एक एक्सप्रेशन के, क्योंकि इसकी हिंदी क्या है? या या अथवा, तो ये हो अथवा ये हो, मतलब दोनों में से कोई एक हो या दोनों हो, तो ये पूरा क्या होगा? ट्रू। तो ये तो ट्रू है लेकिन ये ट्रू नहीं है, लेकिन फिर भी इस टोटल एक्सप्रेशन का मान ट्रू मिलेगा। क्यों? क्योंकि इन दोनों में से किसी के भी ट्रू होने के कंडीशन में लॉजिकल और ऑपरेटर ट्रू रिटर्न करता है। अब अगर बात करें लॉजिकल नॉट ऑपरेटर की, तो अभी तक हमने लॉजिकल एंड और लॉजिकल और को पढ़ा, वो हमेशा दो एक्सप्रेशन के बीच में कार्य करते थे। लेकिन जो लॉजिकल नॉट ऑपरेटर होता है बेटा, वो हमेशा केवल और केवल सिंगल ऑपरेटर, सिंगल एक्सप्रेशन पे कार्य करता है। अगर एक्सप्रेशन का मान सत्य होगा तो लॉजिकल नॉट ऑपरेटर उसको असत्य बना देगा। इसका मतलब है कि ट्रू होने पर अगर एक्सप्रेशन का मान ट्रू होगा, एक्सप्रेशन की वैल्यू ट्रू होगी टोटल, तो उसको फॉल्स बना देगा, और अगर एक्सप्रेशन की वैल्यू फॉल्स होगी तो उसको ट्रू बना देगा। जैसे अगर हम कहीं पर लिखें लॉजिकल नॉट, अभी हम लॉजिकल नॉट पढ़ेंगे, लॉजिकल नॉट, इसको हम लोग इस सिंबल से डिनोट करते हैं। अब लॉजिकल नॉट मैंने बताया कि आपसे कि ये सिंगल एक्सप्रेशन पर कार्य करता है। जैसे अगर कहीं लिखा हुआ है एक्स ग्रेटर देन सेवन, ऐसा कुछ लिखा है, लेकिन इसके पहले लॉजिकल नॉट ऑपरेटर लग जाता है। तो अगर एक्स की वैल्यू मान लीजिए नाइन है, ठीक, तो अभी क्या होगा, नाइन ग्रेटर देन सेवन, क्यों? क्योंकि नाइन एक्स की वैल्यू अगर हम नाइन ले लें तो नाइन ग्रेटर देन सेवन ये बात ट्रू है, लेकिन ये टोटल क्या आपको रिटर्न करेगा, फॉल्स। क्यों? क्योंकि जिस एक्सप्रेशन पर नॉट ऑपरेटर कार्य कर रहा है उस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या है, true. X greater than seven है, ये बात सही है, क्यों? क्योंकि एक्स की वैल्यू क्या है, नाइन। तो जब ये ट्रू है तो नॉट ऑपरेटर क्या करेगा, उसको फॉल्स बना देगा। अब यहीं पर अगर हम ये ले लें कि एक्स जो है लेस देन है इलेवन के, तो एक्स लेस देन इलेवन क्या है, यक्स नाइन लेस देन इलेवन, ये बात सही है। अगर लेकिन यहाँ पर अगर आपको क्या मिल जाए, not operator, x less than eleven, तो नाइन लेस देन इलेवन ये बात ट्रू है, तो नॉट ऑपरेटर इसको क्या कर देगा, फॉल्स, ठीक। लेकिन अगर यहाँ पर हम लिख दें कि यक्स ग्रेटर देन नाइन, तो लेकिन यक्स की वैल्यू क्या है, nine, nine greater than nine नहीं है, तो ये पूरी वैल्यू फॉल्स है। क्यों? क्योंकि नाइन ग्रेटर देन नाइन हो ही नहीं सकता, क्योंकि यक्स की वैल्यू तो नाइन है, तो ये टोटल जो इसका मान है वो है फॉल्स। लेकिन जो नॉट ऑपरेटर लगा हुआ है ये इसके वैल्यू को रिटर्न करेगा ट्रू। क्यों? क्योंकि फॉल्स को नॉट ऑपरेटर जो है, लॉजिकल नॉट ऑपरेटर ट्रू बना देगा, तो ये ट्रू, जैसे कि वन रिटर्न करेगा, यहाँ पर मान लीजिए फॉल्स है तो जीरो से डिनोट करते हैं, फॉल्स है तो जीरो से डिनोट करते हैं। तो इस तरीके से हम लोगों ने लॉजिकल ऑपरेटर्स को पढ़ा, एंड ऑपरेटर, आर ऑपरेटर और नॉट ऑपरेटर। इन ऑपरेटर्स को पढ़िएगा आप लोग, और इनकेस अगर आपको एक बारी में नहीं समझ में आता तो प्लीज लेक्चर को दोबारा देख लीजिएगा। आपके पास बीस पच्चीस मिनट तो जरूर ही मिल जाएँगे कि आप जब भी चाहें तब लेक्चर को देख सकते हैं। इवन आप कहीं पर बैठे हुए हैं तो भी आप अपने मोबाइल को ऑन करिए और जब मर्जी हो आपकी इस पूरे ऑपरेटर के लेक्चर को आप जब चाहें तब देख लें। अब एक काफी इंपॉर्टेंट ऑपरेटर है जिसको साइज ऑफ ऑपरेटर के नाम से जाना जाता है। साइज ऑफ एक फंक्शन नहीं है, मैं पहले बता दे रहा हूं, साइज ऑफ एक फंक्शन नहीं है। मोस्टली लोग उसको फंक्शन समझने की भूल कर बैठते हैं, बट मैं आपको ये बता रहा हूं कि साइज ऑफ ऑपरेटर है, ना कि एक फंक्शन। अब साइज ऑफ ऑपरेटर किसी न किसी पैरामीटर पर कार्य करता है, मतलब एक पैरामीटर पर कार्य करता है, इसलिए लॉजिकल ऑपरेटर को एकल ऑपरेटर भी बोला जाता है। अब ये कार्य कैसे करता है, जैसे मान लीजिए ये जो भी वेरिएबल आप एज अ पैरामीटर पास करेंगे उसकी साइज बताएगा, या आप किसी डेटा टाइप की भी साइज पता कर सकते हैं। मैंने आपको बहुत पहले की बात है, मैंने आपको ये बताया था अब एक काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑपरेटर है जिसको साइज़ ऑफ़ ऑपरेटर के नाम से जाना जाता है, उसको हम लोग पढ़ेंगे कि साइज़ ऑफ़ ऑपरेटर क्या है। पहली बात तो साइज़ ऑफ़ एक फ़ंक्शन नहीं है, ज़्यादातर लोग ये भूल कर बैठते हैं कि वो ये बोल देते हैं कि साइज़ ऑफ़ एक फ़ंक्शन है, बट एक्चुअली साइज़ ऑफ़ एक ऑपरेटर है जो एक सिंगल पैरामीटर पर कार्य करता है। जैसे कि इसको डिनोट करते हैं हम लोग इस तरीके से, साइज़, यहाँ यस जो है वो स्मॉल में है, size of size of operator. अब साइज़ ऑफ़ ऑपरेटर यहाँ पर जो भी वेरिएबल या जो भी एक्सप्रेशन जो भी आप यहाँ पर पास करेंगे, जैसे मैंने आपको पहले बताया है कि इंटीजर की जो साइज़ है वो दो प्रकार की हो सकती है, या तो दो बाइट हो सकता है या फिर चार बाइट हो सकता है। दो बाइट या फिर चार बाइट। लेकिन अगर आपको पता करना हो कि जो आपका सिस्टम है वो इंटीजर वैल्यू स्टोर करने के लिए कितनी साइज़ लेता है, तो आप इस तरीके से पता लगा सकते हैं। जैसे कि आप इस ये लिखिए, मान लीजिए ए एक आपने वेरिएबल ले लिया है, a is equal to size of int. अगर आप ये लिख देंगे तो इंटीजर की जो भी साइज़ होगी वो ए नाम के वेरिएबल में स्टोर हो जाएगी। अगर दो बाइट होगी तो ए में दो स्टोर हो जाएगा, और अगर आपका सिस्टम इंटीजर के लिए चार बाइट लेगा तो ए में चार स्टोर हो जाएगा। और बाद में आप इसको प्रिंटफ फ़ंक्शन की सहायता से प्रिंट कर सकते हैं। अब दो या चार इंटीजर है तो आप लोग प्रिंट करने के लिए लिख सकते हैं प्रिंट सी लैंग्वेज में प्रिंट। अब इंटीजर वैल्यू को प्रिंट करने के लिए आप लोग परसेंटेज डी फॉर्मेट स्पेसिफायर का प्रयोग करते हैं। अभी मे बी जिन लोगों ने अब तक प्रोग्राम नहीं पढ़े हैं उनको ना समझ में आए, लेकिन जो प्रोग्राम पढ़ चुके हैं उनको समझ में आ जाएगा। तो आप यहाँ ए लिख लीजिए, ठीक। अब ये लाइन जो है आपको ए की वैल्यू प्रिंट करके देगी, और ए की वैल्यू होगी क्या, जितना भी साइज़ इंटीजर का आपके सिस्टम के लिए होगा। अगर दो बाइट होगा तो ए की वैल्यू दो हो जाएगी, और चार बाइट होगा तो ए की वैल्यू चार हो जाएगी। और आप इस लाइन से ए के वैल्यू को प्रिंट करा लेंगे तो मॉनिटर पर आउटपुट छप के आ जाएगा, आप प्रिंट मॉनिटर पर आउटपुट प्रिंट हो जाएगा और आप देख सकते हैं। तो लेक्चर देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत thanks, और प्लीज़ वीडियो को शेयर करिएगा, वीडियो के लिंक को शेयर करिएगा, अपने दोस्तों से चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए कहिएगा। Thanks lot.